Hello dear students, आज हमारा Chapter 3 का 5th Lecture है। इसमें थोड़े टिपिकल सम्स देखेंगे हम पोजिशनल एवरेज के, कि थोड़े टिपिकल सम्स किस तरीके से सॉल्व किए जाते हैं। इसमें हमको अंडरस्टैंड करना है, समझना है कि कौन सी वैल्यू फाइंड करनी है। कई बार क्या डायरेक्टली नहीं बोला होता है कि भाई मीडियन फाइंड करो, डेसाइल फाइंड करो, क्वार्टाइल फाइंड करो, परसेंटाइल फाइंड करो, हमको खुद समझना होता है और कुछ नहीं है। ये चीज़ वही है, सम्स वही है, पोजिशनल एवरेज वही है, सिर्फ हमको समझना है कि कौन सी वैल्यू फाइंड करनी है जो इनडायरेक्टली क्वेश्चन में बोली होती है। ठीक है, तो एग्जांपल देखते हैं किस तरीके से है।
Exercise 3.4.
क्वेश्चन नंबर 4 दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है? Use the following data, data का यूज करना है। फाइंड द मीडियन सैलरी, एक क्वेश्चन तो डायरेक्ट दे दिया है, मीडियन सैलरी फाइंड करनी है of an employ in a firm. जो फर्म के अंदर एम्प्लॉयज है उनकी मीडियन सैलरी फाइंड करनी है। And also find the lower limit, और दूसरा क्या फाइंड करना है, लोअर लिमिट फाइंड करना है for the richest 20% employees, जो सबसे जिनकी हाईएस्ट सैलरी, जो रिचेस्ट एम्प्लॉयज है उनकी लोअर लिमिट फाइंड करनी है। जो 20% रिचेस्ट एम्प्लॉयज है उनकी लोअर लिमिट फाइंड करनी है। अभी जो डेटा दिया हुआ है वो किस तरीके से डेटा दिया हुआ है, हमको सैलरी दी हुई है। अभी यहाँ पे कौन सा टाइप का डेटा दिया है, मोर देन टाइप का डेटा दिया है। जैसे मैंने आपको लास्ट सम में मीन वाले टॉपिक में आपको सिखाया था लेस देन वाला टाइप, ये कौन सा टाइप है, मोर देन टाइप। ठीक है, तो मोर देन टाइप में क्या होता है, जैसे लेस देन टाइप में नीचे से ऊपर से नीचे आते हैं, मोर देन टाइप में क्या होगा, नीचे से हम ऊपर जाएंगे। किस तरीके से देखें तो जो क्लास है, क्लास क्या है, 5 और मोर, 10 और मोर, 15 और मोर, 20 and more, 25 and more and 30 and more. तो ऐसे एम्प्लॉयज़ जिनकी सैलरी 5000 और 5000 से ज़्यादा है, ऐसे कितने एम्प्लॉयज़ है हमारे पास, 120 एम्प्लॉयज़ है। यानी टोटल एम्प्लॉयज़, यानी जो भी, जो भी जिनकी भी सैलरी 5000 से ज़्यादा है, 5000 और 5000 ज़्यादा है, ऐसे कितने एम्प्लॉयज़ है, 120 एम्प्लॉयज़ है, बराबर। तो ये मेरा हुआ एन, ये मेरा हुआ एन। अभी सेकंड क्या है, 10,000 और मोर, जिनकी सैलरी 10,000 और 10,000 से ज़्यादा है, यानी पहला क्लास क्या हो गया, 5 से 10, 5 to 10, 10 to 15, 15 to 20, 20 to 25, 25 to 30 and 30 to 35। तो जैसे जैसे ये क्लास का डिफरेंस, ये कितने का डिफरेंस है, क्लास, क्लास का डिफरेंस कितने का है, 5 5 का क्लास का डिफरेंस है। तो मैंने क्लास में 5 5 का डिफरेंस ले लिया, 5 से 10, 10 से 15, 15 से 20, 20 से 25, 25 से 30 एंड 30 टू 35। अभी ये मुझे सी एफ आई दिया हुआ है, पर सी एफ आई कौन सा दिया है, मोर देन टाइप का सी एफ आई दिया है, लेस देन टाइप का नहीं है, मोर देन टाइप का सी एफ आई दिया है। तो उसमें करेंगे क्या, फर्स्ट सी एफ आई में से सेकंड सी एफ आई माइनस करेंगे, यानी 120 माइनस 117, तो क्या आ जाएगा 3। लेस देन टाइप में क्या होता है, फर्स्ट वाली सी एफ, फर्स्ट वाला जो कॉलम होता है फ्रिक्वेंसी का वो सेम का सेम होता है, सी एफ भी सेम होता है, एन एफ भी सेम होता है, पर यहाँ पे क्या होगा, लास्ट वाला सेम रहेगा। यहाँ पे क्या रहेगा, लास्ट वाला सेम रहेगा। फ्रिक्वेंसी की कौन सी सेम रहेगी, लास्ट वाली सेम रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पे 120 माइनस 117 कितना आया, 3। 117 माइनस 106 11, 106 माइनस 76 30, 76 माइनस 31 45, 31 माइनस 12 19 एंड लास्ट 12 सेम का सेम। ये हमारी फ्रिक्वेंसी निकल गई, ये हमारी फ्रिक्वेंसी निकल गई। देन अभी हमको क्या फाइंड करना है, सी एफ आई फाइंड करना है। 3 same as it is, 3 plus 11 14, 14 plus 30 44, 44 plus 45 89, 89 plus 19 108, 108 plus 12 120। ये हमारा क्या निकल गया, सी एफ आई निकल गया। अभी पहला टॉपिक क्या है हमारा, हमको क्या फाइंड करना है, मीडियन सैलरी फाइंड करना है। हमको क्या फाइंड करना है, मीडियन सैलरी। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, मीडियन क्लास निकालेंगे। तो मीडियन क्लास के लिए क्या फॉर्मूला होता है, एन अपॉन टू। एन कितना है मेरा 120, 120 अपॉन टू कितना आया 60। सिक्सटी तो ऑब्जर्वेशन, सिक्सटी ऑब्जर्वेशन हमको किसके अंदर कवर करेगी, तो 89, क्योंकि यहाँ पे 44 है, 44 के अंदर तो वो कवर करेगी नहीं, 44 क्रॉस कर गई, यानी किसके अंदर आ रही है 89। तो जो मेरा मीडियन क्लास होगा वो क्या होगा, 20 से 25 का। मीडियन क्लास होगा वो क्या होगा, 20 से 25। जो एफ होगा वो क्या होगा मेरा 45, एफ होगा वो क्या होगा 45, एल होगा 20। मीडियन क्लास के अंदर जो लोअर पॉइंट है क्या है 20, तो एल होगा मेरा 20। देन सी एफ में सी एफ क्या आएगा 44, एंड जो क्लास लेंथ है दोनों के क्लास लेंथ कितना है 5। सी एफ मेरा 44 हुआ और क्लास लेंथ हुआ 5। अभी क्या करना है, सेम फॉर्मूला पुट करना है, M equal to L plus N upon two minus C F upon F into C. जो वैल्यूज हमने यहाँ पे निकाली वो फॉर्मूला में पुट ऑन करनी है। तो एम इक्वल टू एल की जगह क्या था वैल्यू 20, एन अपॉन टू यानी क्या हुआ 60 भी ले सकते हैं, 120 अपॉन टू भी ले सकते हैं, मैंने आपको बताया था। अगर 60 लेंगे तो हमारा एक स्टेप क्या हो जाएगा, डायरेक्ट कम हो जाएगा। 120 upon two minus forty four upon twenty four into five. M equal to 20 plus 120 divide by two किया तो क्या आया 60, 60 में से 44 माइनस करेंगे upon 45 into five. M equal to 20 plus 60 minus 44 क्या आया 16 upon 45 into five. M equal to 20 plus 0.355 multiply 5. M equal to 20 plus 1.777. Therefore, M equal to 21.777 सेवन, यानी इसको मैंने पॉइंट को टू डेसिमल्स लिए तो क्या आया twenty one point seven eight thousand rupees, यानी ये क्या हुई मेरी मीडियन सैलरी हुई। ठीक है, समझ में आया। अभी नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, lower limit of richest twenty percent employees. अभी यहाँ पे हमको क्या फाइंड करना है वो आओ, आओ देखते हैं हम क्या है किस तरीके से। सपोज अभी ये मेरा टेबल है, अभी टेबल के अंदर स्टार्टिंग में क्या होंगे, पुअर, यानी जिनकी सैलरी कम है, जिन एम्प्लॉयज़ की सैलरीज क्या है कम है, वो आएंगे स्टार्टिंग में आएंगे। और एंड में क्या आएगा, रिच, एंड में क्या आएगा रिचेस्ट, जो सबसे जिनकी सैलरी हाई हाईएस्ट है और रिच रिचेस्ट एम्प्लॉयज़ है, बराबर। अभी मुझे फाइंड क्या करना है, लोअर लिमिट, लोअर लिमिट, अभी लोअर लिमिट तो इस साइड ही आएगी, इस साइड हायर लिमिट है, जैसे इस साइड पॉजिटिव होता है, राइट साइड जाएंगे तो क्या आएगा पॉजिटिव, लेफ्ट साइड जाएंगे तो नेगेटिव, यानी लोअर लिमिट कौन सी साइड आएगा, नेगेटिव आएगा। लोअर लिमिट कौन साइड आएगा, लेफ्ट साइड आएगा, बराबर। इसलिए मैं लेफ्ट साइड गया, लेफ्ट साइड ट्वेंटी, ट्वेंटी परसेंट, तो लेफ्ट साइड में ट्वेंटी परसेंट गया, टोटल है कितना हंड्रेड परसेंट, टोटल होता कितना है हंड्रेड परसेंट। अभी हंड्रेड से मैं ट्वेंटी परसेंट लेफ्ट साइड गया तो कितना आएगा एटी, तो कितना आएगा एटी परसेंट, यानी मुझे यहाँ पे फाइंड क्या करना है, एटी परसेंटाइल फाइंड करना है, यानी यहाँ पे मुझे फाइंड क्या करना है, पी ए टी फाइंड करना है। इस क्वेश्चन के अंदर आपको सिर्फ यही चीज़ समझनी थी कि क्या फाइंड करना है हमको। कई बार हमको डायरेक्ट वैल्यूज नहीं दी होती कि कौन सी वैल्यू फाइंड करनी है, तो हमको क्वेश्चन समझ के पता पहचानना होता है कि कौन सी वैल्यू हमको फाइंड करनी है। बाकी सब पूरा सेम का सेम ही है। किस तरीके से अब एटी परसेंटाइल फाइंड करनी है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, परसेंटाइल क्लास फाइंड करेंगे। तो eighty N upon hundred, eighty one twenty upon hundred किया तो कितना है नाइन्टी सिक्स। अभी नाइन्टी सिक्स किसके अंदर कवर होगा, तो नाइन्टी सिक्स कवर हो रहा है वन जीरो एट के अंदर। नाइन्टी सिक्स किसके अंदर कवर हो रहा है, वन जीरो एट के अंदर। तो वन जीरो एट के सामने परसेंटाइल क्लास क्या है मेरा, ट्वेंटी फाइव से थर्टी। परसेंटाइल क्लास क्या है मेरा, ट्वेंटी फाइव से थर्टी, बराबर। उसका जो एफ है, एफ क्या है मेरा नाइनटीन, एफ क्या होगा मेरा नाइनटीन। और जो लोअर लिमिट है वो क्या होगी ट्वेंटी फाइव, जो लोअर लिमिट है वो क्या होगी मेरी ट्वेंटी फाइव। इस तरीके से जो सी एफ होगा वो क्या होगा एटी नाइन, सी एफ है वो क्या होगा एटी नाइन। और जो क्लास डिफरेंस है वो क्या है फाइव फाइव का चल रहा है, यानी इस तरीके से मुझे वैल्यूज मिल गई। अभी क्या करूँगा, परसेंटाइल की फॉर्मूला पुट करूँगा, यानी P A T equal to L plus eighty N upon hundred minus C F upon F into C. P A T equal to twenty five plus eighty one Upon hundred minus forty five upon twenty four into five. P A T equal to twenty five plus ninety six minus eighty nine upon nineteen into five. P A T equal to twenty five plus seven upon nineteen into five. तो पी ए टी इक्वल टू क्या हुआ, twenty five plus zero point three six eight four into five. Therefore P A T equal to twenty five plus one point eight four, यानी पी ए टी क्या हुआ ट्वेंटी सिक्स पॉइंट एट फोर, यानी लोअर लिमिट होगा जो रिचेस्ट ट्वेंटी परसेंट एम्प्लॉयज़ का, वो क्या होगा twenty six point eighty four thousand, twenty six point eighty four thousand. ये क्या होगा मेरा लोअर लिमिट हुआ किसका, रिचेस्ट ट्वेंटी परसेंट एम्प्लॉयज़ का। ठीक है, क्लियर हुआ किस तरीके से था। अगर इस समय थोड़ी क्वेरी हो तो एक बार मैं रिकमेंड करूंगा कि रिवाइंड करके देखिएगा, क्योंकि यहाँ पे मैं जो मेन चीज़ समझनी थी वो ये चीज़ समझनी थी कि हमको वैल्यू फाइंड कौन सी करनी है। टॉपिक बहुत ईजी है, सिर्फ हमको क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है और समझना है कि ये बोलना क्या जाता है क्वेश्चन के अंदर, और कुछ भी क्वेरीज नहीं है, बहुत सिंपल है, सिर्फ थोड़ा लॉजिक है, समझना है प्रॉपर, रटना नहीं है, समझना है कि बोलना क्या चाहता है। जैसे इसने क्या बोला, रिचेस्ट, रिचेस्ट कहाँ पे आएगा, राइट हैंड साइड पे आएगा, और उसकी लो, लोअर लिमिट, रिचेस्ट की लोअर लिमिट, यानी रिच लोग हैं उनकी लोअर, तो रिच से मैं लेफ्ट हैंड साइड गया, रिच, रिच से मैं लोअर की तरफ गया, लेफ्ट हैंड साइड गया, लेफ्ट हैंड साइड ट्वेंटी कदम आगे बढ़ा तो कहाँ पे आके रुका, तो एटी पे आके रुका। था कहाँ पे खड़ा, हंड्रेड पे खड़ा था, ट्वेंटी कदम बढ़ा तो एटी पे रुका, इसलिए मुझे क्या फाइंड करना पड़ा, पी एटी फाइंड करना पड़ा। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट सम पे देखते हैं। अभी यहाँ पे क्या दिया है, the following table shows the monthly expense of entertainment group of hundred students, find the median of this expense. अभी हमको क्या फाइंड करना है, मीडियन एक्सपेंस फाइंड करना है। एक मंथ एक ग्रुप दिया हुआ है एंटरटेनमेंट ग्रुप, उसका मीडियन एक्सपेंस मुझे क्या करना है, फाइंड करना है, बराबर। तो ये मेरा जो मीडियन एक्सपेंस इसका फाइंड करना है, उसमें सिर्फ चेंज क्या दिया हुआ है हमको, क्लास जो दिया हुआ है फर्स्ट क्या दिया लेस देन 200 एंड लास्ट क्या दिया 800 एंड अबव। यानी जो डेटा दिया हुआ है वो क्या है, पहला एक्सपेंस है, जो पहले एक पहला ग्रुप है उसका एक्सपेंस क्या है 200 से कम। ऐसे कितने Students है, 8 Students है। और जो लास्ट है ग्रुप क्या, लास्ट क्लास दिया दिया है जिनका एक्सपेंस 800 और 800 से ज़्यादा है, ऐसे कितने Students है, 5। डेटा को मैंने सेम तरीके से ही रिप्रेजेंट किया, क्लास में सिर्फ यहाँ पे क्या किया, लोअर लिमिट इसकी दी नहीं हुई है, खाली क्या बोला है लेस देन 200, तो लेस देन 200 ले लिया। देन आफ्टर लास्ट क्लास क्या दिया है 800 एंड मोर, यानी मोर देन और इक्वल टू क्या लिया मैंने 800 लिया। ठीक है, फ्रिक्वेंसीज मैंने लिख दी, सी एफ आई जैसे निकालते एज इट इज मैंने मैंने सी एफ आई निकाल दिया। अभी एन क्या है मेरा 100, तो मीडियन क्लास निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, एन अपॉन टू, यानी 100 अपॉन टू, यानी क्या आया 50।
तो मीडियन क्लास क्या आ रहा है मेरा, 50 कहाँ पे आएगा, 71 वाले कॉलम में आएगा, क्योंकि 31 में तो आएगा नहीं 50, 71 में। तो 71 के सामने क्लास कौन सा है, 400 से 600, यानी एल क्या होगा मेरा 400, एफ क्या होगा मेरा 40, सी एफ क्या होगा 31, एंड जो इन दोनों का क्लास डिफरेंस है वो क्या होगा 200। ठीक है, इस तरीके से इसको वैल्यू, वैल्यू पुट की मैंने, m equal to 400 plus 50 minus 31 upon 40 into 200, m equal to 400 plus 19 upon 40 into 200, m equal to 400 plus 19 को 40 से डिवाइड किया तो क्या आया 0.475 multiply 200, m equal to 400 plus 95, यानी m क्या आया, मीडियन क्या आया मेरा 495 रुपीज़। ये क्या है मेरा 495 रुपीज़। आज के लिए डियर Students इतना ही। कल भी हम पोजिशनल एवरेज के सम्स ही करेंगे। उसमें क्या करेंगे, जैसे जो हमारा क्लास टाइप है वो कौन सा क्लास टाइप है हमारा, एक्सक्लूसिव क्लास टाइप है, यानी जहाँ से चीज़, जहाँ पे क्लास स्टॉप हो रहा है वहीं से क्लास स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, कल क्लास के अंदर थोड़ा चेंज आएगा, जो कल हम सम्स करेंगे उसके अंदर क्लास के थोड़ा, क्लास के अंदर थोड़ा चेंज आएगा, और फिर उस, उसके बाद हमारा पोजिशनल एवरेज जो टॉपिक है वो पूरा होगा। इसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक चालू करेंगे मोड, ठीक है, जो इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है। तो कल की वीडियो में हम पोजिशनल एवरेज के बारे में जानेंगे, जिसके अंदर जो क्लास है वो क्या होगा, डिफरेंट क्लास होगा। ठीक है Students, आज के लिए इतना ही। इस टाइप के मैंने सम सबको Homework में दिए, प्लीज सॉल्व करके आप सबमिट कीजिए।
अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है आपको तो आप।
नंबर्स पे व्हाट्सअप कर सकते हैं, आपके क्वेरीज सॉल्व की जाएगी। Thank you.